पेट की आग ऐसी होती है कि लोग कचरे में भी खाना ढूँढने को मजबूर हो जाते हैं। फिलीपींस की राजधानी मनीला में सुबह से ही ये लोग कूड़े को उलट-पलट रहे हैं ताकि कुछ मिल जाए।
Katulad dito, di ba?
ये देखिए, ये खराब नहीं है।
Buo to siya.
इसे मैं घर ले जाकर धोऊँगी, उबालूँगी और फिर पकाऊँगी।
Hugasan to, tapos pakuluan, tapos lulutuin.
जिस खाने को किसी ने फेंक दिया है, फिलिपा बाल्डे उसी से अपने परिवार का पेट भरती हैं। कचरे में मिले खाने को यहाँ पाग पाग कहा जाता है। फिलीपींस में एक दशमलव तीन करोड़ लोग अपने लिए तीन वक्त के खाने का इंतज़ाम नहीं कर पाते। लेकिन यह भी फिलीपींस ही है जहाँ खाने की कोई कमी नहीं है। जिन लोगों के पास पैसा है वे रेस्तरां में खाने जाते हैं और यहाँ काफ़ी खाना बर्बाद भी होता है।
So when you are wasting your food, you are wasting a lot of resources such as water, electricity, um, nutrients from the soil, and even the intermediate um, processes when you transfer food, manufacture, distribute.
अगर आप अपना खाना बर्बाद कर रहे हैं तो आप बहुत सारे संसाधन भी बर्बाद कर रहे हैं, जैसे पानी, बिजली और ज़मीन के पोषक तत्व। खाने को लाने, बनाने और बांटने की मेहनत भी खराब होती है। तो इन सब चीज़ों से ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन बढ़ रहा है।
So all of these things um, are contributing to greenhouse gas emissions.
मेलोडी एक प्रोजेक्ट का नेतृत्व कर रही हैं जिसमें रेस्तराओं और होटलों को खाने की बर्बादी रोकने के तरीके बताए जाते हैं।
Yung consumption ng bread natin, yung pag meron tayong mga signages, no, konti na lang yung natitira na. Oo. So you you are recycling.
आज वह तागेटे शहर में आई हैं जहां बहुत से लोग छुट्टियां मनाने आते हैं। राजधानी मनीला से कार के जरिए यहां डेढ़ घंटे में पहुंचा जा सकता है। मनीला के मध्यम वर्गीय लोग वीकेंड पर यहां आना पसंद करते हैं। पारंपरिक तौर पर फिलिपीनी लोग दिन में पांच बार खाना खाते हैं।
It's a culture thing, so we always find excuses to get together so we can we can share food.
ये हमारी संस्कृति है, हमें तो खाने का बहाना चाहिए, हम खाना शेयर करते हैं।
इस तरह परिवार और दोस्तों से रिश्ता मजबूत होता है।
समृद्धि बढ़ने के साथ साथ चीज़ों की बर्बादी भी बढ़ती है। अनुमान है कि फिलीपींस में हर साल तीन हजार टन चावल कचरे में फेंक दिया जाता है। मार्लोन अजुएलो इस बर्बादी को रोकना चाहते हैं। वो शेफ हैं और एक स्पा होटल में सेहत के लिए अच्छा खाना बनाते हैं। वे सब्जियों के हर हिस्से को इस्तेमाल करते हैं जिसे खाया जा सकता है और फिर जैविक कचरे से खाद बनाते हैं। अपने ग्राहकों से भी वे खाने की बर्बादी रोकने को कहते हैं।
Actually, um, pinaka the best siguro yung portion.
सबसे अच्छा तरीका है कि कम परोसा जाए, क्योंकि पहले हम खाना बहुत ज़्यादा परोसा करते थे, जिसमें बहुत सारा बर्बाद होता था।
Um, kung ano lang kasi before nagkakaroon ng sa pagsa sa portion, ang dami masyado tas ang daming natitira.
इसलिए हमने कम परोसना शुरू किया।
So, binawasan na namin siya.
हमारे मेन्यू में अब भी कुछ चीज़ों के बारे में लिखा है कि ये दो लोगों के लिए पर्याप्त हैं, ये पाँच लोगों के लिए, ये परिवार के लिए या फिर दोस्तों के ग्रुप के लिए पर्याप्त हैं।
Ah, pero nagkakaroon pa rin tayo sa menu ng good for 2 to 3 person, ah, good for 5, family, barkada, platter. So, nagkakaroon ng gano'n. Pero pagka yung mga individual, maliit lang yung portion pero, ah, siguro sa garnish technique na lang siya para magmukhang malaki, magmukhang ano.
लेकिन एक व्यक्ति के लिए हमने खाने की मात्रा घटा दी है। साथ ही हम ऐसे गार्निशिंग करते हैं कि कम खाना भी ज़्यादा दिखे।
मार्लोन भी मेलोडी के प्रोजेक्ट में शामिल हैं। मेलोडी शेफ को बताती हैं कि खाने की बर्बादी कैसे पर्यावरण को नुकसान पहुंचाती है।
When you have food waste and they end up in landfills, they decay naturally and they produce, uh, more potent greenhouse gas in the form of methane, which is more than 20 times stronger than carbon dioxide in trapping heat in our atmosphere.
जब आप खाना बर्बाद करते हैं और वो कचरे के ढेर में जाता है तो वह प्राकृतिक रूप से विघटित होता है और इस दौरान मीथेन के रूप में तेज ग्रीनहाउस गैसें बनती हैं। मीथेन हमारे पर्यावरण में गर्मी छोड़ने के मामले में कार्बन डाइऑक्साइड से 20 गुना शक्तिशाली है।
मार्लोन जानते हैं कि लग्जरी होटलों में खाने की बर्बादी रोकने का ये कोर्स ज़्यादा लोगों तक नहीं पहुँच सकता है, लेकिन जल्द ही फिलीपींस की संसद में एक बिल आने वाला है जिसमें रेस्तराओं, होटलों और सुपरमार्केटों को फालतू बचा खाना फूड बैंकों को देना होगा ताकि वो ज़रूरतमंदों तक पहुँच सके। जब तक कानून नहीं बनेगा तब तक बड़ी मात्रा में खाना मनीला के पायातास इलाके में यूँ ही कचरे के ढेर में आता रहेगा। ये अमीरों की बर्बादी है और गरीबों का खाना। फिलिपा बाल्डे अपना पाग पाग घर ले जा रही हैं। दो साल पहले पति की मौत के बाद परिवार पालने की जिम्मेदारी सड़सठ साल की फिलिपा पर ही है। वह कचरा बीन कर गुजारा करती हैं। कूड़े से जो चिकन मिला उसे वो घर पहुँचने पर उबालती हैं ताकि उसके बैक्टीरिया मर जाएँ। फिर वे उसे प्याज और मसालों के साथ पकाती हैं। परिवार के लिए यही शाम का खाना है।
Hindi rin kung ano,
यहाँ या तो काम होता है या नहीं होता।
may trabaho, kung wala,
बेहतर तो होता कि हम इसे ना खाएँ, लेकिन कुछ कर नहीं सकते।
makakain talaga
जिंदगी बहुत मुश्किल है।
'di ba? Mahirap ang buhay.
फिलिपा का परिवार शायद फेंके हुए खाने पर ही गुजारा करता रहेगा, लेकिन कचरे से खाना ढूँढने की बजाय अगर वो फूड बैंक से मिले तो निश्चित रूप से बेहतर होगा। वो कहती हैं, कचरे की बदबू के आप कभी आदी नहीं हो सकते।